सुप्रभात मित्रों, Sarthak government job point YouTube channel आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है। सत्तानवे इक्कीस इकतालीस तेरह पचासी ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। आप इस पे TET, super TET, C TET, TGT, PGT, LT के नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। ये नोट्स आपको सफलता दिलाने में पूरी तरीके से सक्षम है और इसमें आपको प्रैक्टिस सेट के साथ संपूर्ण सिलेबस का एक बेहतरीन मटेरियल उपलब्ध कराया जा रहा है, जो कि थियोरेटिकल, ऑब्जेक्टिव और वन लाइनर के रूप में है। ये हैंडमेड है। 20 से 22 पाठ्य पुस्तकों का समायोजन इसमें किया गया है, जो कि टेक्स्ट बुक है। टेक्स्ट बुक से बनाया गया मैटर हमेशा ही आपके लिए लाभप्रद होता है, क्योंकि इसी से प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आप स्वयं समझ सकते हैं कि अगर किसी खंड का एक से अधिक पुस्तकों का समायोजन कहीं से भी आपके प्रश्न जो है वो अदर पाठ्य पुस्तकों से नहीं आएँगे, ये आपको सफलता दिलाने में पूरी तरीके से सक्षम है। तो चलिए खबरों की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की जो है मतलब विज्ञापन के लिए। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती का विज्ञापन कब आएगा? विद्यार्थी सिर्फ एक ही सवाल पूछते हैं कि सर विज्ञापन कब तक आएगा। तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि लोक सेवा आयोग अपना परीक्षा का कैलेंडर जारी करने वाला है। इस परीक्षा के कैलेंडर में आपको एलटी ग्रेड शिक्षक की जो मतलब आपको एग्जाम डेट और उसके बाद जीआईसी प्रवक्ता का एग्जाम डेट, ये सारी चीजें आपको देखने के लिए मिलेंगी। चूंकि चुनावों की अधिसूचना जनवरी फर्स्ट वीक के बाद जारी होनी है, जो सूचनाएं मैंने पूर्ववत आपको दी थी वो सारी सूचनाएं मेरी एकदम सटीक बैठी हैं। बहुत सारे चैनलों ने आपको बताया था कि 20 दिसंबर के बाद चुनावी आचार संहिता लागू होगी और जो है मतलब कि ये सारी चीजें स्पष्ट कर दी गई थी उन लोगों के द्वारा, लेकिन मैंने ही आपको बताया था कि चुनावी आचार संहिता जनवरी फर्स्ट वीक के बाद लगेगी और वही स्थितियां बनती हुई दिख रही हैं, क्योंकि 10 तारीख को मोदी जी का और योगी जी का एक बड़ा उद्घाटन समारोह है, है ना। तो ये सारी चीजें उद्घाटित होने के बाद ही चुनावी आचार संहिता लगेगी। आप इसके लिए निश्चिंत रहिए, विज्ञापन आपका जारी होगा। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती में काफी सारे पद हैं और जीआईसी प्रवक्ता में भी इस बार काफी सारे पद हैं। सबसे अहम चीज यह है कि इस बार जीआईसी प्रवक्ता में जिन विषयों में सर्वाधिक पद हैं, मैं आपको बता देना चाहता हूं, उन विषयों में सबसे पहला नंबर आता है समाजशास्त्र का। समाजशास्त्र में इस बार रिकॉर्ड तोड़ पद हैं, पैंसठ पद हैं सामान्य वर्ग के, ठीक है ना। पैंसठ पद केवल और केवल सामान्य वर्ग के हैं। ये एक बहुत ही बड़ा नंबर है, आज तक इतने पद कभी नहीं आए हैं।
उसके बाद दूसरा नंबर आता है आपका संस्कृत का। संस्कृत में भी आपके 48 पद आ रहे हैं, ठीक है ना। 48 पद केवल और केवल सामान्य वर्ग के आ रहे हैं। तो ये अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। जीआईसी प्रवक्ता में जो 27 अक्टूबर को परीक्षा हुई थी उसी बेस की परीक्षा है, वही परीक्षा है जो कि नया विज्ञापन आ रहा है। तो आप इसके लिए जो है अपने आप को मानसिक रूप से तैयार कर लीजिए, ये बहुत ही बेहतरीन अवसर है। अब बात कर लेते हैं आपके एसडीआई के लिए, जो खंड शिक्षा अधिकारी की भर्ती होनी है। लोक सेवा आयोग अभी तक इसका निर्णय जो मतलब ये नहीं कर पा रहा है कि इसको पीसीएस के स्तर पर रखा जाए कि अलग से इसका पेपर कराया जाए, क्योंकि पदों की संख्या कंफर्म हो चुकी है। अठारह पदों पर आपका विज्ञापन आएगा एसडीआई का, ठीक है, एक हजार आठ सौ पचासी। तो इसको पीसीएस के रेंज में रख करके पेपर कराया जाए या पीसीएस से अलग इसका पेपर कराया जाए, आयोग में अभी तक इसकी सहमति नहीं बन पाई है। कई मेंबर इस चीज को लेकर के जो है मतलब संतुष्ट नहीं है। उन्होंने, उनका कहना है कि इसको एक अलग तरीके से इसका पेपर कराया जाए और अध्यक्ष सहित कई मेंबर उनके सपोर्ट में है कि इसको पीसीएस के लेवल पर कराया जाए। तो देखने वाली बात होगी कि लोक सेवा आयोग अपने परीक्षा कैलेंडर में एसडीआई की वैकेंसी को पीसीएस लेवल पर रखता है या उसे अलग करके जो है एक अलग ही इसका जो है भर्ती परीक्षा कराता है, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के लिए आप लोग पूरी तरीके से तैयार हो जाएँ, क्योंकि एलटी ग्रेड और जीआईसी प्रवक्ता का जो पेपर होता है वो दोनों पेपर थोड़ा स्तरीय होते हैं। आपने जीआईसी प्रवक्ता का और एलटी ग्रेड का पेपर 2018 का देखा होगा, 27 अक्टूबर को जीआईसी प्रवक्ता का जो पेपर हुआ था वो आपने देखा होगा। एकदम से अलग उसका पैटर्न होता है, मतलब जो सिलेबस के अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन वो लोग बनाते हैं वो क्वेश्चन जो है कहीं ना कहीं जाहिर सी बात है वो बेहतरीन क्वेश्चन होता है, उसका स्तर जो है वो बेहतर होता है। तो आपको सबसे बड़ी चीज यही है कि आपको जो है मतलब वेल प्रिपेयर्ड होना पड़ेगा, है ना, अच्छी तरीके से तैयार होना पड़ेगा, अपने सिलेबस को बाकायदा जो है एकदम गहन मंथन उसका करना होगा, गहन अध्ययन करना होगा, तभी आप जीआईसी प्रवक्ता या एलटी ग्रेड में सफल हो सकते हैं। आपकी सफलता आदि के लिए Sarthak government job point YouTube channel आपको नोट्स आदि प्रोवाइड करा रहा है। जीआईसी प्रवक्ता हो या आपका एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती हो, ये सारी भर्तियाँ हम सभी विषयों के एक्सपर्ट टीम के द्वारा बनाया गया मैटर आपको उपलब्ध करा रहे हैं। ये मैटर आपको 100% सफलता दिला सकता है, चाहे जीएस का लेवल हो। जीएस में मैं ऐसा नहीं कहता कि सारे के सारे क्वेश्चन इस मैटर से आ जाएँगे, लेकिन जीएस में आपको कम से कम 20 से 22 प्रश्न हमारे मैटर से मिल सकते हैं। सब्जेक्ट में आपको कम से कम 100 क्वेश्चन अवश्य मिल जाएँगे, 120 में आपको 100 क्वेश्चन जरूर मिल जाएँगे, ये हमारी गारंटी है आपसे। तो आप लोग इसको प्राप्त करके अपनी तैयारियों को सुनिश्चित कर सकते हैं। और सबसे बड़ी चीज ये है कि बात कर लेते हैं आपके TGT PGT के लिए।
बहुत सारे चैनलों ने आपको बताया कि भैया पाँच हज़ार पद है, कोई बता रहा है आठ हज़ार पद है, कोई बता रहा है ये पद है, कोई बता रहा है वो पद है। हम आपको स्पष्ट कर देना चाहते हैं, चयन बोर्ड को जो अधियाचन प्राप्त हुए हैं और तदर्थों की सीटें अगर उसमें जोड़ी जा रही हैं, ठीक है ना, जैसा कि सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट ने स्वयं कहा था अपने डिसीज़न में, अपने फैसले में कि चौंतीस हज़ार तीन सौ नब्बे पदों को जो है रिक्त कर रहे हैं, इनको फ्री कंपटीशन के ज़रिए भरिए। फिर जब इन्होंने सप्ले वहाँ पे ले जाकर के एफिडेविट लगाया, उस एफिडेविट पे सुनवाई हुई तो सबसे बड़ी चीज़ यह है कि मतलब वहाँ पे कैविएट की याद की जब सुनवाई हुई तो उनसे स्पष्टीकरण मांगा मांगा गया कि चौंतीस हज़ार तीन सौ नब्बे पद कहाँ है। तो इन्होंने कहा कि हम तदर्थों को एक अवसर और देना चाहते हैं, इसलिए नई भर्ती जारी करेंगे। तो नई भर्ती के लिए सुप्रीम कोर्ट ने उनको कह दिया था कि पंद्रह दिन अधियाचन का प्रक्रिया जो है मतलब वो करके पंद्रह दिन में आप जो है सारी चीज़ें करिए। इन्होंने फास्ट ट्रैक पर अधियाचन की प्रक्रिया रखी और फटाफट अधियाचन लेकर के जो है वो सारी चीज़ें क्लियर कर दिया। लेकिन अब मुद्दा यह बनता है कि आपका विज्ञापन कब जारी होगा। तो विज्ञापन जारी करने के लिए आज तक कभी भी चयन बोर्ड के किसी भी अधिकारी ने, चाहे वो सचिव महोदय हो, चाहे अध्यक्ष महोदय हो, चाहे कोई भी मतलब वहाँ का कार्यदायी सदस्य हो या मतलब अधिकारी हो, उन्होंने कभी ये चीज़ नहीं कहा कि हम विज्ञापन नहीं देंगे। जब भी वार्ता की जाती है उनसे, जब भी उनको ज्ञापन दिया जाता है तो यही स्पष्टीकरण मिलता है कि विज्ञापन हम यथाशीघ्र जारी करेंगे, कार्य उस पर चल रहा है। तो विज्ञापन में पदों की संख्या कितनी होगी, ये भी स्पष्टीकरण उन्होंने दिया कि विज्ञापन में पदों की संख्या लगभग पच्चीस हज़ार होगी, ठीक है ना। मतलब तदर्थों के जो पद हैं वो भी ऐड किए जा रहे हैं। कुछ पद जो है आपके समायोजन में जा रहे हैं, कुछ पद आपके जो है उसमें रिज्वाइनिंग वगैरह में जा रहे हैं, और कुछ पद आपके जो है मतलब तदर्थों के नियुक्ति आदि में जा रहे हैं। फिर भी आपको मोटा मोटा पच्चीस हज़ार पद देखने के लिए मिलेगा। जो ये आपको बताया जाता है कि ये पद जो है केवल बावन सौ है और इसमें हज़ार डेढ़ हज़ार जो है समायोजन में चले जाएँगे। TGT PGT दोनों है, केवल चार हज़ार पद बच रहे हैं, तीन हज़ार बच रहे हैं। ये सारी चीज़ें अफवाहें हैं, सिर्फ़ और सिर्फ़ अफवाहें हैं, बकवास हैं। इन सारी चीजों पे आपको ध्यान बिल्कुल भी नहीं देना है। अभी प्रथम प्राथमिकता में है कि जैसा कि चयन बोर्ड का कहना है कि हम एक साठ नोटिफिकेशन प्रेस विज्ञप्ति जारी कर देंगे ताकि ये आपका ये जो वैकेंसी है वो चुनावी आचार संहिता के दायरे में ना आए। हम साठ नोटिफिकेशन जो है जारी करने के बाद उसका विस्तृत कार्यक्रम बाद में जारी करेंगे। तो सोचिए ठीक है भैया, कम से कम आप जो है मतलब साठ नोटिफिकेशन जारी कर दो। साठ नोटिफिकेशन जारी होने का फ़ायदा ये होगा कि ये जो मतलब इनका विज्ञापन हो चुनावी आचार संहिता के दायरे में नहीं आएगा, है ना। तो साठ नोटिफिकेशन आपको बहुत जल्दी एक दो दिन में देखने के लिए मिल जाएगा TGT PGT का। उसके बाद आपका विस्तृत जब कार्यक्रम आएगा तो वो सारी चीज़ें उसमें स्पष्ट होंगी। TGT PGT का विज्ञापन आपका आना सुनिश्चित है क्योंकि इस पे बोर्ड में कार्य हो रहे हैं, लगातार कार्य हो रहे हैं और कोई भी अधिकारी, कोई भी कर्मचारी इस बात को लेकर के आश्वस्त दिख रहा है कि विज्ञापन यथाशीघ्र जारी किया जाएगा, कहीं भी इससे भी आपको मनाही नहीं है। कोई भी सदस्य, कोई भी मेंबर, कोई भी सचिव जो है मना नहीं करता तो मैं कैसे बता दूँ कि विज्ञापन नहीं आएगा, है ना। जब भी हम लोगों ने वार्ता की है, जब भी हम लोगों ने ज्ञापन दिया है, जब भी हम लोगों ने जाकर के उनसे मुलाकात की है, हमेशा से ही यही बातें स्पष्ट हुई है कि विज्ञापन यथाशीघ्र जारी कर दिया जाएगा, चुनावी आचार संहिता के पहले जारी कर दिया जाएगा। पदों की संख्या पर्याप्त है, पदों की संख्या के लेकर के आप आसान्वित रहें और जो है आप परेशान मत हों कि पदों की संख्या कम है, ठीक है ना। तो आप इसके लिए निश्चिंत रहिए। अब सबसे बड़ी चीज यह है कि बात कर लेते हैं आपके प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए। प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए आप जानते हैं कई कोचिंग संस्थानों ने धरना प्रदर्शन आदि का आयोजन किया है और तीन तारीख को विद्यार्थी जो है लखनऊ में एकत्रित हो रहे हैं और आज की डेट में मैं स्वयं लखनऊ जा रहा हूं और जो है मतलब वहां पर जाकर के मुख्यमंत्री महोदय से और उप मुख्यमंत्री महोदय से मिलने, उप मुख्यमंत्री महोदय से मिलने का वक्त मिला है, उनसे मुलाकात की जाएगी और उनसे सारी चीजें स्पष्ट की जाएंगी, वो सारी चीजें क्लियर होंगी कि एलटी 2018 कला विद्यार्थियों की नियुक्तियां कब तक हो रही हैं, एलटी में शेष विषयों के waiting list कब तक आ रही है, 2021 टीजीटी के waiting list का क्लियरेंस कब तक हो रहा है और TGT PGT में कितने पदों पर नया विज्ञापन 2022 का जारी हो रहा है, प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन कितने पदों पर आ रहा है और कब आ रहा है, ये सारी चीजें जो है वो स्पष्ट की जाएंगी। लेकिन मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूं, एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती और आपके प्राथमिक शिक्षक भर्ती, प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए विद्यार्थी प्रदर्शनरत हैं। आज तक कभी किसी भी कर्मचारी ने, किसी भी अधिकारी ने यह नहीं कहा कि हम प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन नहीं देंगे। जैसा कि आपको जो है मतलब कई लोगों ने पेपर आदि की कटिंग दिखा करके डिस्टर्ब किया होगा कि चुनाव के बाद ही ये सारी चीजें संभव है, तो चुनाव के बाद किसकी सरकार आएगी, क्या आएगी, ये कोई नहीं जानता, क्योंकि आपने देखा होगा कि कई नेताओं ने वादों की बरसात करनी शुरू कर दी है। कोई मुफ्त में बिजली देने का वादा कर रहा है तो कोई मुफ्त में जो है मतलब राशन देने का वादा कर रहा है, तो कोई मुफ्त में जो है स्कूटी बांटने का वादा कर रहा है, कोई मुफ्त में जो है लैपटॉप टेबलेट देने का वादा कर रहा है, कोई मुफ्त में कुछ भी देने का वादा कर दे रहा है, है ना। लेकिन सबसे बड़ी चीजें होती हैं जब ये सत्ता में आते हैं सारी चीजें भूल जाते हैं। सत्ता पाने के लिए ये मतलब आपको करोड़पति बनाने पे भी तुल जाएंगे कि हम एक करोड़ आपको उपलब्ध करा देंगे, आप करोड़पति बन जाओगे, बस वोट दे दो, है ना। तो ये सारी चीजें होती हैं। आपको सबसे बेहतर चीज ये है कि आपको अभी भर्तियों के लिए एकत्र होना है, भर्तियों के लिए अपनी पैरवी को मजबूत करना है। विज्ञापन आपका यथाशीघ्र जारी हो, इसके लिए भरपूर प्रयत्न किया जा रहा है, एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है ताकि आपका विज्ञापन यथाशीघ्र जारी हो जाए। विज्ञापन आदि जारी होने के बाद आप अपने तैयारियों में लगे। और जो है सबसे बड़ी चीज यह है कि अगर विज्ञापन आ रहा है तो उसके पहले आपको जो है तैयारी करनी पड़ेगी। तैयारी जब तक आपकी नहीं होगी तब तक आपको सफलता प्राप्त नहीं हो सकती है। तो आपको देखने वाली बात है, सबसे बड़ी चीज यह है कि आठ तारीख के बाद जो है चुनावी आचार संहिता की घोषणा हो सकती है। अभी अपने पास जो है चार पांच दिन का टाइम बचा है, पांच दिन का। इसमें बहुत सारी चीजें परिवर्तित होंगी, बहुत सारी चीजें जो है वो देखी जाएंगी। तो आपको निश्चिंत होने की और जो है सुकून से बैठने की आवश्यकता है। और एक चीज मैं आपसे स्पष्ट कर देना चाहता हूं, तीन तारीख को लखनऊ में धरना प्रदर्शन होने चल रहा है। अगर जो विद्यार्थी उसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वो भरपूर तरीके से एक अच्छी खासी संख्या बल के माध्यम से, चूंकि हम भी वहां पे जा रहे हैं, एक अच्छी खासी संख्या बल के माध्यम से आप जो है वहां पे पहुंचिए। आज शाम तक हम स्वयं जाएंगे और जो है वहां पे सारी चीजें स्पष्ट की जाएंगी। और उप मुख्यमंत्री श्री दिनेश शर्मा जी से मुलाकात करने का भी वक्त मिला है, तो उनसे भी सारी चीजें क्लियर की जाएंगी, ताकि हमारे उन भाई बहनों को राहत मिल सके जो भाई बहन हमारे 2018 एलटी चयनित हैं। उनकी नियुक्ति आदि के लिए भी जो है चर्चा की जाएगी, सारी चीजें स्पष्ट होंगी। और विज्ञापन आदि के लिए जो है मुख्यमंत्री महोदय से ये समय मांगा जाएगा कि विज्ञापन सर कब तक जारी हो रहा है। और प्रयास में हम लोग यही करेंगे कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन जारी हो, वो विज्ञापन जो है एक बड़े पदों पर जारी हो, ताकि विद्यार्थियों को अधिक से अधिक अवसर प्राप्त हो सके। मैं आपको स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि चुनाव के पहले आपको सुपर टेट अवश्य देखने के लिए मिलेगा। एक साठ नोटिफिकेशन प्लस विज्ञप्तियां तो पहले ही जारी हो चुकी हैं, एक साठ नोटिफिकेशन आपके सामने आएगा, उसके बाद जो है मतलब भर्ती प्रक्रिया आरंभ की जाएंगी, क्योंकि वो तब चुनावी आचार संहिता के दायरे से बाहर होगा, है ना। लोक सेवा आयोग भी बहुत जल्दी प्रक्रिया अपना चुका है, आपका एलटी का पूरा विज्ञापन बन के तैयार है। बारह हजार से अधिक पदों पर आपको एलटी का विज्ञापन देखने के लिए मिल रहा है। और इस बार आपको एज रिलैक्सेशन ईडब्ल्यूएस के दायरे में और दो वर्ष का कोविड का ये मतलब एज रिलैक्सेशन भी आपको मिल रहा है। इस बात का उल्लेख आपको विज्ञापन में देखने के लिए मिलेगा। इस बार आपको यह भी देखने के लिए मिलेगा कि इंटर में संस्कृत की अनिवार्यता से हिंदी के विद्यार्थियों को छूट प्रदान की गई है और संगीत के विद्यार्थियों को शर्तों के अधीन जो है बीएड की अनिवार्यता से एलटी में छूट प्रदान की गई है, ठीक है ना। तो ये आपको बिग अपॉर्चुनिटी मिल रही है। और इस बार जीआईसी प्रवक्ता में नैनो बायोलॉजी, बायो, बायोटेक्नोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री ये भी प्रवक्ता में आपको देखने के लिए मिलेगा। इस पे सहमति बन चुकी है और जो मतलब इस बार विज्ञापन में इन डिग्रियों का भी उल्लेख रहेगा। तो ये भी विद्यार्थी इस बार बायो प्रवक्ता में, बायोलॉजी प्रवक्ता में सम्मिलित हो पाएंगे और ये विद्यार्थी भी इस बार कंपटीशन में शामिल होंगे। वो चाहे नैनो बायोलॉजी हो, चाहे बायोटेक्नोलॉजी हो, चाहे बायोकेमिस्ट्री हो, इस बार आपको प्रवक्ता में चांस दिया जाएगा। आप इसके लिए निश्चिंत रहें बिल्कुल भी। Sarthak government job point YouTube channel हमेशा से ही आपके लिए प्रयत्न करता है, हमेशा ही आपकी परेशानियों को, आपकी समस्याओं को अधिकारियों के सम्मुख और कर्मचारियों के सम्मुख उठाता रहा है, मजबूती के साथ उठाता रहा है। आपके हित के लिए सारे कार्य हम करते रहते हैं। और एक चीज मैं आपको बता देना चाहता हूं, जिन भी विद्यार्थियों ने मेरे साथ में याचिका कराई थी टीजीटी 2021 को लेकर के, एक सुनवाई हो चुकी है और दूसरी सुनवाई के लिए आप लोग जो है संपर्क करिए, क्योंकि बहुत समस्याएं हमें आ रही हैं डॉक्यूमेंट आदि को लेकर के। आप हमसे संपर्क करिए, अन्यथा की स्थिति में आप उसके जिम्मेदार होंगे। धन्यवाद, आप सभी का दिन शुभ हो।